वेलकम टू इंस्पार फिजिस कलाशेस प्रेंट से दोस्तो आज से हम शुरुआत के निजा रहे हैं फ्लड मेकेनिक्स यानि तरल यांतरी के इंपोर्टेंट क्यूशनों की सीरिज है दोस्तो मैं आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट क्यूशन लेकर के आ गया हूँ जो आपकी एक्जाम की दरश्टी से बहुत ही पोर्टेंट है यह जो आप इन सभी क्यूशनों को कर लेते हैं तो यह क्यूशन आपके एक्जाम में जरूर हैप करेंगे तो शुरुआत करते हैं दोस्तों हमारे इस वीडियो की और देखते हैं हमारा फलेड मेकेनिक यानि तरह लियांत्री का पहला क्यूसन है तो इसके पहला क्यूसन आपके सामने है इसमें आपको दिया वो है कि दर्वे से बरे पातर की तली पर दाब निर्वन नहीं करता गुर्ट की तवरण पर दर्वे इस तम की उंचाई पर तली के छेतर फल पर या दर्वे की परकरती पर इस क्यूसन में आपको क्या बताना है कि आपके पास कोई एक पातर है जो दर्वे से बरावा है तो इसकी सेत रिखते हैं कि दोस्तों यह हमारे दिरवक की प्रकरति पर निबर करता है घृत तो truc को धृत्स होता है इस पर अमारा एंपե्स हमारा दीत्य क्यूशन है इसमें आप से क्या पुछा गया है कि किसी Arbeitsý कॉस्थान पर जिके मान में दो परतीसरत की कमी आ जाती है तो बेरो मिटर में पारे की उंचाई दो परस्योथ बढ़ेंगी दो परतीसरत गटेंगी या अधल प्रियोटित रहेगी या कभी बढ़ेग Davidson कामन को यदि दो परतिशत की कम ही कर देते हैं इसमें डिक्रेस कर देते हैं तो दो स्के अंदर जो हमारा बेरोमीय्टर में या नि जो पारे की गटेगी तो दोस्तों हमने बताए था कि जो मारा प्रेशर का भॉर्मल होता है वो गुर्तिय त्युक्त कमि snoya लाहे है तो Эйज का मान अमारा बढ़ जाएगा तो दोस्तो यह स्के विड कमान पाती होता है जिया मायर G का मान दो परतिशन कम हुआ है तो दोस्तो एज का मान दो परतिशन बढ़ जाएगा तो इस प्रकार्ट से इसके रा jsemया एगा उपसे नमर A वाला तो याद रखना यदि किसी इस्तान पर जी के मान में 2% की कम्मी आ जाती है तो बेरोमीटर की उचाई में 2% की वर्दी होगी तो इसका राइट उस जाएगो अपसन नमर A अब देखते हैं आपके लिए थर्ड किशने आज का जो तीसरा किशन है इसके अंदर क्या दिया हुआ है कि इस्तिर लिप्ट में रखा दाब मापी छत्तर चिंतर सेंटीमीटर पार्ट देता है यदि लिप्ट उपर की और तवरित गती करे तो दाब मापी का पार्ट होगा दोस्तों आपको क्या बताना कि एक लिप्ट है हमारी इसके अंदर दोस्तों मारा जो एक दाब मापी रखा है उसके अंदर दोस्तों जो इसकी पारे की उँचाई है वो छिंतर सेंटीमीटर है यदि दोस्तों मारा जो लिप्ट है ये किसी तवरन से उपर के उरगती सील है तो आपको बताना कि दोस्तों मारा जो पार होगा इसके अंदर जो दाब मापी के अंदर जो उंचाई होगी वो छिंतर सेंटीमेटर के तुल्य होगी या इसे अधिक होगी या इसे कम होगी तो हम जानते हैं दोस्तों यदि कोई भी विमारी लिप्ट है यदि वह किसी acceleration से उपर जा रही है तो उस में इसका जो परवावी तोरण होता है G- दोस्तों मारा G प्लस का A हो जाता है यादि दोस्तों मारा जो जी का मान यहां पर बढ़ा है वह पहले वाले कुशन में मैंने आपको बताया था कि जो एस होता दोस्तों मारा जी के विद कमान पाती होता है यदि जी के मान में वर्दी होती है तो दोस्तों मारा एस कमान कम होगा तो दोस्तों यदि यह है इस्तिर यानि दोस्तों जो ल यानि एक इस्तिर लिप्ट में ये दाव मापी चिंतर से एंटीमेटर Perché भिखती करें तो क्यों कि जो स्तितल करें निमें देख देखते हैं कुरूप की इसे निमर नबूस च्छेती जटल पर एत अवरोने से दाई और गति सील है दाब किन बींदूं पर अधिक्ता में वह नियूंतम होगा दोस्तों इस क्यूसिन में आपको क्या दिया है कि दोस्तों जल से बरावा को यह हमारा गरनाकार का एक पातर है यह है पूंसे जल से बरावा है इसको यह दि किरियावल होनले दोस्तों इसके जल के अउनों पर पीच्छे के ऊゲệc कोशिशिज करेंगे तो दोस्तों इसके बरेश ब difference को तरह की वाले जल के वो दोस्तों के वह यहां इंक्रीज होता जाएगा और दोस्तों अपन जाते हैं दूसरे हमारी सर्थ के होती है कि दोस्तों जैसे जैसे हाइट कमान बढ़ता जाता है नीचे भी मारा प्रेशर कमान इंक्रीज हो जाता है क्योंकि हम जाते हैं जो दाप का फॉर्मूल होता है वो रोज जी एच होता है यह जैसे जैसे हाइट का मान बढ़ेगा वैसे वैसे प्रेसर का मान बढ़ेगा यह जैसे जैसे नीचे जाएंगा इनकी बी पर आकर प्रेसर मारा मेक्सिम हो जाएगा तो दोस्तों अपन देखत जैसे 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 दराएंगे और बढ़ेगा और जैसे जैसे नीचे जाएंगे तो और बढ़ता जाएगा तो दी वाले पॉइंट पर तो मेक्सिमम हो जाएगा और डी वाले पॉइंट पर दोस्तों में नियूंतम पुछा गया तो डी वाले पर हो जाएगा नियूंतम तो यह बहुत ही अच्छा Qustion है इसा Qustion आपके चाम के पुछे जाते हैं तो इसको अच्छी तरह समझ लेना अब हापके लिए 5 Qustion है जो हमारा 5 Qustion है इसमें क्या कहा रहा है कि जल से बराब बिखकर किसी अन्य बड़े पातर में रखा जाता है वा चुसक दूरा पातर से निर पाते में रखेते हैं और चुस्थाक द्वारा एक दोस्तों इसका जो अंदर निर्वात हुत्पन करते हैं इसके जितना भी यानी वाय या मादयम था उस मादयम को रहा गाहन की swept यह यह दोस्तों यानि कि इसकी माले ते उंचाई एच है तो इसकी एच उंचाई के कारण जो मारा दाब था वो था रोज जी एचे यानि दोस्तों पहले इसकी तली पर ये दाब था जैसे ही दोस्तों इसके अंदर निर्वात उपन कर देंगे तो दोस्तों इसकी तली पर जो मारा आत्रीक दराब लगारा था यहाँ इतना कम हो जाएगा तो अपन कह सकते हैं कि जैसे ही पातर से अपन निर्वात यह बहर कर देंगा यहीं निर्वात उत्पन कर देंगे इसके अंदर तो हमार जो दौस्तो बिकर की तली पर जो दाब था वो गट जाएगा और कितना गटेगा पी नोट गट जाएगा तो इसका राइट हो जाएगा अप्सन नमर बी अब आपके लिए छटवा क्यूशन है जो मारा सिक्स्थ क्यूशन है इसके अंदर क्या है कि दाब मापी का पाठ चिंतर सेंटीमेटर पारा है यदि इसे उदरवादर से दीरे दीरे 60 डिगरी पर कौन पर मोड़ा जाए खुला पारा याई खुला सिरा पारे से बरे पातर में ही है तो पारे के इस्तम की उंचाई होगी दोस्तों आपको क्या दिया हो कि दोस्तों मारा क बरे पातर के अंदर है और आपको बताना कि दोस्तों जैसे जैसे अपने इसको 60 डिगरी के कौन पर गुमाएंगे इस परकार से तो आपको बताना कि दोस्तों इसके अंदर जो पारा की मुचाई होगी वो कितनी हो जाएगी यान कि इसके अंदर कितनी लंबाई तका यह न यह प्रकार से बन जाएगे नियहां पर एक पिपढ़ा बन जाएंगा यह इतंगर्देद द्यकार होँ नीए जाएगा आधार और हम जानते हैं दोस्तों मारा जो कोष्ट टाई जीकॉल्ट होता है वो मारा होता है आधार आधार हो जाएगा इसका चिंतर और करन दोस्तों मान लेते हैं यह मारा एल है तो यह जाएगा करन तो दोस्तों यहां से ल का मान अपर निकाल लेंगे तो चिंतर बट्टे कोस्ट टिट ओ जाएगा और दोस्तो में ठिटा कामान 60 डिगरी दिया हूआ है तो कोस्ट कामान होता है वन बाई टू तो यह दो इदर जाएगा तो दोस्तो चिंतर को 2 से मल्टिपलाई करेंगे तो 152 हो जाएगा तो इस परकार से आल कामान हो गया 152 है तो दोस्तों मारे जो पारा मापी के अंदर जो पारा चड़ेगा यान कि ये इतनी हाइट पर चड़ जाएगा और ये हाइट कितनी हो जाएगे मारे 152 तो इसका राइट हो जाएगा मिस्तरन का गनतु होगा दोस्तों आपको क्या दिया है कि दोस्तों मारे कोई दो अलग अलग यानि वह है नि दोस्तों मारे कोई भी मिस्तरन यानि दोस्तों लिक्वीड है दर्व है उनके दोस्तों गनतु पहले का रोवन है और दूसरे का रोटू है और दोस्तों ये इनके यादि दरवमान सम्मान है तो जो गननत हो जाएगो इसका formula direct रियाद रखना दोस्तों वो रहता है row 1 row 2 upon में row 1 plus row 2 तो इस परकार से इसका राइट हो जाएगो अपसरमर्सीवाला दोस्तों याद रखना जब दो सम्मान दरवमान के दरवे को अलग अलग वे नदिन फर्शोमान वाले दोतान जोडवन का जाई गनत्य वाले यी रोवन मीट के दो 2 ौइंड्व मिला जाते हैं मिस्ट्तर्छन का गनत्यद होंगा अब दोस्तों हमारे कोई 2 दर्व है अलग अलग है इनके दोस्तों जो गनतों हैं वो भी अलग अलग है लेकिन दोस्तों पहले वाले क्यूशन में हमें इनके दोस्त समान दर्वमान दी वे थे लेकिन यहां पर दोस्तों दर्वमान तो अलग अलग है लेकिन इसका जो वॉल्यूम है आयतन है वो एक है यह तो दो फॉर्मूले बहुत इंपोर्टेंट दोनों को याद रखना है जब आपको दर्वमान ऐनी समान दर्वमान के दोस्तों दोग जो मारे लिक्वीड हैं उनको मिलाकर एक मिसरन बनाया जाता है तो इस मिसरन का जो गनत हो जाएगा तो वह आपर तो जाएगा टू रोवन पर एक क्यूशन पुछा गया है इसमें क्या है कि जल एवा में गनतों दो वाले दर्वे की समान मात्राइं मिलाने पर मिसरन का गनतों होगा एंट तो समान मात्राइं का मतलब है कि दोस्तों उनका जो हमारा वोल्यूम है वो दोनों का एक्वल है तो दोस्तों समान आयतन प तो दोस्तो आपको पता होगा एक होता है दूसरे जल यानि दर्वय का गनतव आपको दो दिया हो तो यह मारे जाएगा दो और अपोन में जाएगा दो तो इस परकार से दोस्तो मिस्तरन का गनतव का जो मारा वह जाएगा गनतव कितनों जाएगा 3x2 तो इसका राइटर इनको आप पासानी से कर सकते हैं तो इस प्रकार से इसका राइट है अप्शन नमर ची अब हमारे दोस्तों जो टेंथ क्यूसन है इसके इंदर क्या दिया हुआ है कि ताप मानविवर्दी होने पर किसी पिंड के गनतों में किस परकार परिवयतन होता है दोस्तों आपको बताना कि यदि इमारा कोई दर्वय है उसका गनतों रो है यदि दोस्तों इसका अपन टेंप्रेचर बढ़ा दें तो आपको बताना कि इसका गनतों किस परकार से चैंज जोगा दोस्तों पहले बात तो आपको ये याद रखनी है कि किसी भी यह दिश्ण लिकवीड का अपने आनु तो इसका गन्यतु और ऑग घ्याइगा नज़े वह घ्याइगो घ्याइगा और रोओन नोट चे गांम मा यदे कम हो जाता है यहांने दोस्तों मारा जो नया प्रेसर हो जाता है वो कितना हो जाता है पी नोट माइनस से पी नोट गामा डी ठीटा तो यहां से दोस्तों अपन देखते हैं कि जो मारा जो नया प्रेसर हो जाता है वो पी नोट यह रो नोट हो जाता है मारा वन माइनस गामा तो इस परकार से दोस्तों मारा जो इसका राइटिंस जाएगा जाएगा अप्शन हमर बीवाला यानि दोस्तों यदि डीठेटा टेंपरिचर बढ़ाते हैं यदि इसका ताप कुणा का गामा हो तो मारा जो नया गनातुव होता है रो वो कितनों जाता है रो नोट कोश्टक में वन माइनस गामा डिठेटा तो ये दोस्तों इक्वेशन इसको याद रखना इस पर दोस्तों निमेरिकल भी पुछे जाते हैं तो इसका राइटिंस जाएगा अप्शन नमर बी वाला यानि यदि किसी ताप में वर्दी होने पर जो पेंट का गनातुव होता है दोस्त अपके लिग यारवा किसान इसके अंदर क्या दिया हो है कि दरसाएग चितर और आपके दो चीपर दिया है इनमें से जो दाब है वो B के दाब से कम है या दाब पर या जो दाब है वो बरतन की आकरती पर निबर नहीं करता या A तथा B के पेंदों पर दाब सम्मान है दोस्तो इसका जो राइटेंस हो जाएगा वो जाएगा अपसन नमर डी वाला या दोस्तो मार जो A A उम B है दोनों के पेंद एक तो एनके रोज जीने होता है दोस्तों, ये है तो दर्वा की परकरती पर निवर करता है एक दर्वा की Ceight तक बराउआ है इस पर निवर करता है Goert considerations पर दोस्तों ये जो पाथर है है नि दोस्तो रो का मान भी समान है वो गूडिती तौर्ण का मान हमारा वीस्टिय समान होता है तो इस परकारसि इसके राईटेंवस जायगा option number D वाला यैंड दोस्तो इन दोनों पातर की तली पर dent मारा pressure क्या हो जाएगा equal हो जाएगा तो इसका राईटेंवस जायगा वो इसके अंदर दोस्तो इस परकार से जल पर आवाता है तो दोस्तो आपको बताना है कि दोस्तो मायर जो इसका जो ये पेंदे की कुन की बांध होता है दोस्तो ये बांध इसकी जो मोटाई होती है वो नीचे से यानि अधिक होती है वो क्यों की जाती है गेराई के साथ जल की मातरा बढ़ने के कारणे या गेराई के साथ या दोस्तो इसका जो गनतु है जल का गनतु हुआ है बढ़ता है या गेराई के साथ जल का दाब बढ़ने के कारणे या गेराई के साथ ताब बढ़ने के कारणे दोस्तो इसका राइट हो जाएगा अप्शन नमर सी वाला क्योंकि हम जानते हैं दोस्तो प्रेसर का फॉर्मल होता है वो रो जी एच होता है तो जैसे जैसे हाइट का मान बढ़ता जाएगा दोस्तो मारा प्रेसर का मान बढ़ेगा तो दोस्तो यहां पर अधिक प्रेसर होने के कारण यहां पर अधिक फोर्स लेगेगा और दोस्तो इस फोर्स को सहन करने के लिए दोस्तो इसको नीचे से मोटा बनाया जाता है बलकि दोस्तों उपर क्या आता है कि मारा प्रेसर कम लगता है तो इसकी दिवार की जो चोड़ाई है उपर से कम कर दी जाती है और नीचे जैसे जैसे हाइट का मान बढ़ता है तो प्रेसर का मान में अधिक होने के कारण इसकी जो दिवार होती है वो नीचे से मोटी बनाई तो इसका राइटेंश जाएगा अपसन नमर C अब हापके लिए नेक्ट कुसाने तो इसका C हो जाएगा अब हापका तेरवा कुसाने तेरवे कुसान में क्या दियाओा है कि दर्वे से बरे हुए किसी बंद पाइप में छेदे द्वारा वायू पर वाहित की जाती है तब दाब दोस्तो आपको क्या दिया है कि दर्वे से बरावा कोई बंद पाइप है उसके अंदर दोस्तो किसी छिदर द्वारे दी वायू पर वाहित की जाती है तो वो बताने कि दोस्तो जो उसके कारण जो दाब होगा वो है केवल की नारूप पर बढ़ता है केवल दोस्तो इसके नीचे वाले इसे पर बढ़ेगा या सबी दिसाओं में समारूप से बढ़ेगा या कहीं भी नहीं बढ़ेगा दोस्तो इसका जो रैट निस डेगो हो जा जाएगो अब सिम्हें मर्सी योँ आपको पता हूना है जो पास्कल वेग्याइनिक हो जानुद पास्कल का नियम है वो हमारी यही कहता है कि य Caddy कोई बंद पातर है उसके अंदर किसी भी सेथर पर यानी कोई भी दाब लगाया जाता है तो यह जो दाब होता है सब्बी दीसाओं में समान रूप से वितिरित हों जाता है नि जितना दाब यहाँ पर लगाया जाएगा वहाँ दाब 400 समान रूप से यानि हमारे जो जितनी भी इसकी बुजाए होंगे वहाँ पर वितिरित हो जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों यह अपन किसी चिद्धर दुआरा इसके अंदर वाई परवायत करते हैं तो दोस्तों प्रेसर बढ़ेगा वह सबी यहाँ दिसाओं में समान उपसे बढ़ेगा यहाँ जो परेसर का मान होगा वह सबी दिसाओं में बढ़ता है तो इस परकार से इसका राइट होंगा उपसर नमर्स C वाला यहाँ दोस्तों कोई भी दर्वा से बरावा पाइप है उसके अंदर किसी छिद्र दुआ रहे दिवाई परवाहित की जाते हैं जो तो परेसर का मान होगा वह सबी दिसाओं में बढ़ेगा तो इसका राइट होंगा उपसर नमर्स C अब आपके लिए नैश्ट क्यूसन है हमारे तो जैदे है चोधवा क्यूसन है तो इसके अंदर क्या दिया हो है कि दो ठोस A वै B जल में तेर रहे हैं A का आदा आइतन B का दो बटे तीन आइतन जल में डुबा है A एवं B दोनो A एवं B के गनत्व की तुर्णा करो तो तो आपको क्या दिया हो है कि कोई हमारा दरुआ है उसके अंदर दो पदार्थ A एवं B इस परकार से ते रहे हैं कि A का तो आदा आयतन जल के अंदर डुबावा है वो B का दो बटे तीसरा जो हिस्सा है आयतन का वो जल में डुबावा है तो आपको इन दोनों पदार्थों का जो गनतु है उसकी तुलना का निया इनका रेशियो बताना कितनों होगा यानि आपको निकारना है रो A अपॉन में रो B और दोस्तो याद रखना इनका जो गनतु होता है वो V in A यानि दोस्तो एक का वहा है आयतन जो जल में डुबावा है अपॉन में V in B यानि B का वहा है आयतन जो जल में डुबावा है दोस्तो इन दोनों का जो आयतन का जो अनुपात होगा वही हमारे इसके गनतु है क्या आयतन के अनुपात के बराबर होता है तो हमें दिया वाए कि दोस्तों एका जो वन आदा इस्सा हायतन का वह जल में डूबा वाए और दोस्तों B है उसका दो बट्टी तीस्रे इस्सा जल में डूबा वाए TO इस परकार से दोस्तों को अल किरेंगे तो उपर तीन चला जाएगा और नीचे दो multiply दो हमारा चार हो जाएगा तो दोस्तों इस परकार से इन दोनों का जो गनत्वा का अनुपात हो गया हमारा तीन अनुपात चार हो जाएगा तो इस का राइटर्छ से अगा option मश्य वाला दोस्तों याद रखना कबी भी आपको यह दिया वा हो कि यह हमारा कोई A पदार्थ है उसका जो यह आयतन है जल के अंदर डुबा हुआ वो V है यानि V A और दूसरा जो हमारा B पदार्थ है उसका जो जल में डुबा आयतन है वो V B है तो दोस्तों यदि इन दोनों का यदि गनत्वा का अनुपात फुर्चाज़ा अनुपात यदि आयनि वह यदि वटन नों में ब्राबर होता है तो यदि अपने वन बाई टू के अंदर दोवाइट सरी कह से डिवाइड करेंगे तो मारा 3 बटे 4 पराफ तो जाएगा इनकी इसका अनुपात तो जाएगा वो कितना हो जाएगा 3 अनुपात चाहे तो इसका राइट हो जाएगा option number C अब हमारा पंदरवा क्यूषन है दोस्तो पंदरवा क्यूषन में क्या दिया हुआ है कि V note item वै डी नोट गनतवा का पिंड डी गनतवा वाले दर्वा में तेर रहा है तो पिंड के आयतन का वह बाग क्या होगा जो दर्वा की सत्य के उपर है दोस्तों आपको क्या दिया होगा कि दोस्तों मारा कोई एक दर्वा है उसके अंदर कोई पिंड तेर रहा है दोस्तों मारा जो pin का जो volume है वो V note है एवं दोस्ते इसका जो गनतव है वो D note है और जो दर्वे का गनतव है वो D है तो आपको बताना कि वह है आयन की जो पदार्त इसका वह है भाग जो जल से बाहर है तो दोस्तों इसके लिए भी formula होता है यानि V out है दोस्तों इसको भी याद रखना जो मारा भाग जो मारा उपर तेरता हुआ हो तो इसका formula क्या होता है कि दोस्तों मारा D minus D note upon में D और into में V note है यानि दोस्तों मारा जो V out होगा यान की इस पदार्त का वह है भाग जो सते से उपर है यानि जल से बाहर है तो उसके जो आयतन का जो formula होता है वो D minus D note upon में D into V note होता है दोस्तों इस formula को भी आपको note कर लेना है तो में यही पुछा गया तो इसका जो राइटन होजाएगा वो जाएगा option में C वाला यानि D minus D note upon में D दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि फिंड के आयतन का वह है बाग क्या ह पर है तो दोस्तों यहां पर V note नहीं दिया हुआ कि जो हमारा जो V out का जो formula होता है वो D minus के D note upon में D होता है और यह होता है V note है तो दोस्तों में कि यही इसका आनि अनुपात की रूप में फुछा गया है तो V out upon में जो V note हो जाएगा और कि V note यहां पर आ जाएगा वो किस जिसका गनतवा नो सो गराम पर मीटर क्यूब है पानी का गनतवा अजार के जी पर मीटर क्यूब में तेर रहा है तो पानी के टुकड़े का कितने परतिशत बाग पानी के उपर होगा दोस्तों आपको यहन की पहले जवाला क्यूशन है यहनि जो मैंने शुतर बताया तो सिपर क्यूशन बुज़ लिया गया है यहनि दोस्तों मारा कोई जल है उतका गनतवा आपको आजार दिया हूआ है और जो मारा दोस्तों जो बरब का गनतवा है वो आपको नो सो होता है तो यहां से दोस्तों में डी का मान अपन अजार रखेंगे और डी नोट का मान नो सो रखेंगे और अपन में रखेंगे अजार है और बार हो जाएगा हमारा वी नोट है तो दोस्तों यहां से हमारा जो वी आउट है नि वी ओ यू टी यानि यह ही इसको लिट्र कीज़के हो जाएगा तो यह ज़ी 1000 में सो 900 अपन गठाएंगे तो हमारा 100 बचेगा और 100 को यह ज़ी 1000 से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना बजाएगा 1 बाइ 10 वी नोट है यानि कि दोस्तों अपन देखते हैं कि मारा जो बाहर का जो भाग है दोस्तों वह है वी नोट की तुल्णा में यानि एक बटे दस बाग बाहर है यह जो परकार से इसका राइट हो जाएगा अप्शन नमर सीवाला यानि दोस्तों बरब का वह है टुकडा जो यह पानी के पुरे टुकडे के कितने परतिसात होगा दोस्तों वह जाएगा दस परतिसात हो इसका राइट हो जाएगा अप्शन नमर सी अब देखते हैं आपके लिए नेक्ट क्यूसन है इसके अंदर आपको क्या दिया हुआ है कि किसी बंद तरल के किसी बिंदू पर आरूपित भवा आरूपित किया जाता है इनमालों कि इस बिंदू पर हमारा पी प्रेसर लगा रही है तो दोस्तों जो प्रेसर है वो तरल के परते कैने बिंदू पर समान रूप से वित्रित होता है इसका परते एक बिंदू है उस पर प्रेसर का मान बढ़ता है यह अपन एक बिंद किसी विग्यानिक ने दिया था यह है विग्यानिक था हमारा पासकल है तो दोस्तों यह हमारा पासकल का नियम भी है यह पासकल का नियम क्या है कि किसी तरल यह बंद तरल में किसी बिंदू पर अदारुपी तरल के परतेग बिंदू पर समान रूप से वितिर्त होता है तो द आपको बताना यदि इसको जल के अंदर यदि दोस्तो चोला तो आपको बताना कि जल के अंदर इसका दोस्तो जो वेट होगा इसका बार होता है यह अपन कह सकते हैं वी रोजी यानि दोस्तो वी का माना में दिया हुआ है पांच गुणा पांच गुणा पांच गुणा पांच और दोस्तो रो का माना हमारे साथ दिया हुआ है और जी का माना में दोस्तो जी रख लेते हैं और दोस्तो यदि अपने इसको जल में तोलते हैं तो अपन जानते हैं यदि जल में कोई पदात रखावा है तो उसके द्वारा कोई एक बला यानि उपर की और कारी करता हो वो तो हमारा उत्पलाओं बले तो दोस्तो यानि कि इसका जो हमारा समाने भार है उसके अंदर से ज दोस्तो मारा जो उतपलावन पर लेwegenगा वा मारा जाएगा V सिगमा जी दोस्तो मान लेते हैं किसमा हो जल का गनतुवा है तो दोस्तो मारा जो इसका वास्तिक बार है इसमें दोस्तों यह दी उत्पलावन बल गठा देंगे यानि जो उपर क्यों लगेगा यह गटाने के बाद दोस्तों मारा जो इसका जो अबासी भार हो जाएगा वो निकल करा जाएगा यान दोस्त का जो वास्टिक भार है इसमें से Уधपलावन बुलकर लाएंगे तो घटाएंगे मतलब वीक का माना मारा कितनों जाएंगा पांच गुना पांच गुना पांच और दोस्तो इसका गनाट वगानाँ जाते हैं जल के लिए गनाट वाएंग एक होता है और यह मारा हो जाएगा G तो दोस्तो इस परकार से यह दिए इसको एक पन सोल करेंगे तो पांच गुना पांच गुना पांच दोस्तो यह मारा कुमा ना जाएगा सभी में से और दोस्तो यह जी भी मारा बाहर कुमा ना जाएगा और अंदर बचेगा दोस्तों यहां पर तो बच जाएगा साथ और यहां से बच जाएगा एक साथ में से एक जाएगा तो कितना बच जाएगा छे तो इस परकार से दोस्तो इसका जो फाइनली मात रगे बाहर तो गेते हैंगे तो नोरी तर वह तो इसका जो आबासी बाहर होगे वह कितना हो जाएगा ओप्सन नमर एवाला अब देखते हैं आपके लिए नेश्ट क्यूशन है इसके अंदर क्या दिया है कि एक वस्तु किसी दर्वा की सेटा पर ठीक तेर रही है तो वस्तु का गनतवा दर्वा के गनतवा के समान है तो वस्तु थोड़ी सी दर्वा में दकेली जात दोस्तो आपको क्या दिया है कि एक हमारा दर्वा है दोस्तो यानि कि दर्वा का जो गनतवा है उसी गनतवा का एक पदार्थ है उसको दल के अंदर दोस्तो यानि किसी स्थान पर दकेल दिया गया है तो आपको बताना है कि वह दकेलने के बाद वह पूर्वा अपने पूर यह लगाया है क्योंकि दोस्तों इसका दोनों का जो गनतुवा है वो समान है तो गनतुवा समान होने के का इसके का इसके गनतुवाले है अपन पर दाथ मिला देते है तो दोस्तों वह उसमें घुल जाते हैं जहां पर वह रहता है वहीं पर रहेगा किसी भी डारेक्शन में नहीं फोर्ट ने कर लगता यह इस पर जितना उत्पलाओं बलेगा उतना ही इसका भार होगा तो यह दूनों एक दूसरे को संतुलित कर देंगे तो मार जो पदार् से निटा गुना कम है तो गोला चितर अनुसार एक डोरी की सायता से किसी पातर की तली से संगलित है यह दि गोले का दर्वमान एयम हो तो डोरी का तनाव होगा दोस्तों आपको क्या दिया आवा कि जो एक गोला है वो किसी पातर के अंदर यानि दोस्तों किसी रश्य से ब वो सिग्मा पॉन में नीटा है, तो यहाँ से अपन में देखते हैं कि जुजल का गनतु है, दोस्तो वो नीटा रोज आएगा, और यह हाई नहीं, दोस्तो में बताना कि यदि यह हो, तो दोस्तो यह रश्शी के अंदर तनाओ कितनों कोगा, दोस्तो अपन जानते हैं, यह गोले पर रहने दोस्तों उपर की और उत्पलावन बल हो और इसका नीचे यानि गोले का वेट हो जाएगा दोस्तों नीचे हो जाएगा तो दोस्तों इसके उत्पलावन बल में से इस गोले का जो भार होगा यदि अपने इसको गठा देंगे तो मारा दोस्तों नेट उपर क जो दोस्तो जो बल होगा वही हमारे इस रशी के अंदर तर्णाव के बराबर हो जाएगा तो दोस्तो हमारे जो उपपर के एन के जो नेट फोर्स हो जाएगा वो कितनों जाएगा उत्पलावन बल माइनेस के इसका भार है तो दोस्तो उत्पलावन बल हमारे अपन जानते है वी एम जलका गनतव इंटू जी होता है तो यह हो गया मारा वी जलका गनतव सिग्मा और इंटू हो गया जी इसमें से दोस्तों अपन इसका भार गठा देंगे तो इसका भार अपन जाते हैं दोस्तों मारा भार होता है एम जी और M की जगह दोस्तों अपन जाते हैं M बराबर होता है गनतुवा गुना आयतन है तो इसका जो गनतुवा है में रो दिया हुआ है और आयतन वी दिया हुआ है तो इस परकार से दोस्तों इसका जो भार हो जाएगा वो कितनों जाएगा V, Rho, G हो जाएगा तो दोस्तों इसको अगे अपन सोल करते हैं कि सिगमा की जगा दोस्तों अपन कितना रखेंगे नीटा, Rho, यह हमें दिया हुआ है और यह हमारा हो जाएगा G और इसमें से अपन कठा देंगे V, Rho, G यहां से दोस्तों अपने भी है इसकी जगा अइं मदूबारा यहां से तरफ से दोस्तों पन कहे सल्गते हैं कि उमारा जो नेट फोर्स ऑपर क्यों और कितनो जाएगा Mg और Kostak में निटा माइनस 1 है तो दोस्तो हमारा जो Net Force होगा उपर के और वही हमारा रश्चे के अंदर तनाव हो जाएगा तो इस परकार से दोस्तो इस टोरी के अंदर तनाव हो जाएगा Nita माइनस 1 Mg तो इस Karaitis जाएगा Option में D वाला दोस्तो इसे के साथ हमारा आज का वीडियो कम्प्लीट होता है दोस्तो आज की इस वीडियो में जो हमारे जो आँकी क्विशन है वो थोड़े अधिक थे दोस्तो हमारे जो नेक्स्ट वीडियो होगा श्यानता एवं उस पादारे थे तो उसके अंदर दोस्तो अपन बहुत ही अच्छे से theoretical question है और दोस्तो इससे बहुत कमाईनी numerical question होगे तो उस वीडियो के अंदर दोस्तो आपको और भी मजाएगा तो दोस्तो सब तक मिलते हैं हम आपको इस वीडियो में तब तक आप सभी को जय हिंद